हाय दोस्त, आज हम बात करने वाले हैं aviator game में रजिस्टर कैसे करें, लॉगिन कैसे करें। देखो यार, अगर आप भी जहाज़ उड़ाकर पैसा कमाना चाहते हो, अपने पैसे को one X, ten X, hundred X करना चाहते हो तो बिल्कुल सही वीडियो पर आए हो। बहुत धांसू वेबसाइट आपको बताने वाला हूँ जिसमें आप जहाज़ उड़ाकर अच्छा पैसा कमा सकते हो। और लॉगिन कैसे करोगे, रजिस्टर कैसे करोगे, सब बताऊँगा। देखो करना क्या पड़ेगा, वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। लिंक पर जैसे क्लिक करोगे इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ आप देखोगे तो आपको दिखाई देगा क्लिक here to start का option. Click here to start वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे क्लिक करोगे यहाँ पंद्रह सेकंड का टाइमर चालू हो जाएगा। तो आपको सिर्फ पंद्रह सेकंड यहाँ पर इंतज़ार कर लेना है दोस्त। और हाँ यार, ये भी आपको बता दूँ कि ये वीडियो ना मैं सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए बना रहा हूँ, मैं किसी भी गेम को प्रमोट नहीं करता। अगर आप कोई भी गेम खेलते हैं तो अपने जिम्मेदारी पर, अपने रिस्क पर आप कोई भी गेम खेलेंगे, ठीक। अब देखो यार, यहाँ पर टाइमर भी ख़त्म होने वाला है। टाइमर जैसे यहाँ पे जीरो हो जाए आपको एकदम से नीचे जाना है। एकदम नीचे आपको दिख जाएगा click here to continue. Click here to continue वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे क्लिक करोगे दूसरा पेज खुल जाएगा। अब यहाँ देखो लिखा है प्लीज़ वेट, तो यहाँ बोल रहा है कि आप थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए, वेट कर लीजिए। तो ज़्यादा नहीं, पाँच से दस सेकेंड ही आपको यहाँ पर वेट कराता है। तो ये प्लीज़ वेट वाला ऑप्शन हट जाएगा। अभी देखो हट गया। जैसे ही हट जाए आपको एकदम से नीचे जाना है और ये लास्ट स्टेप है दोस्त। अब यहाँ आपको दिख जाएगा कंटिन्यू का ऑप्शन। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर जैसे क्लिक करोगे वेरीफाई करता है कि आप ह्यूमन हो या फिर आप रोबोट हो, ठीक। तो इसको वेरीफाई करने दो। यहाँ पर देखो वेरीफिकेशन सक्सेसफुल। अब यहाँ पर दे रहा है कि सिर्फ दो सेकंड आप इंतज़ार कर लीजिए। दो सेकंड आप जैसे इंतज़ार करेंगे यहाँ पर आपको दिख जाएगा गेट लिंक का ऑप्शन। गेट लिंक पे क्लिक करोगे और वहाँ पर आप पहुँच जाओगे। आपके सामने इस तरीके से खुलेगा, ठीक। यहाँ पर देखो आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर कर देना है, एक पासवर्ड सेट कर लेना है, वही पासवर्ड यहाँ पर डाल देना है। और यहाँ पे टिक करने के बाद नीचे रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे और आप वेबसाइट में रजिस्टर हो जाओगे।